नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे लिमिट और फिट और टॉलरेंस से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण संकेत। तो शुरू करते हैं। तो पहला है, हाई लिमिट और लो लिमिट के अंतर को टॉलरेंस कहते हैं। दूसरा पॉइंट है, किसी पार्ट के जिस साइज़ पर लिमिट फिक्स की जाती है उसे बेसिक साइज़ कहते हैं। यानी कि कह सकते हो कि हमारे जो लिमिट फिक्स करते हैं वो बेसिक साइज़ पर ही करते हैं। तीसरा पॉइंट है, जिस शाफ्ट की अपर डेविएशन यानी कि उच्चतम विचलन जीरो होती है वो शाफ्ट हमारी शाफ्ट बेसिस होती है। और जिस होल की न्यूनतम विचलन यानी कि लोअर डेविएशन जीरो होती है वो हमारा होल बेसिस सिस्टम कहलाता है। चौथा पॉइंट है, होल बेसिस सिस्टम में होल का साइज फिक्स रहता है यानी कि स्थिर रहता है, और जबकि शाफ्ट बेसिस सिस्टम में शाफ्ट का साइज स्थिर होता है। पांचवा पॉइंट है, नो गो लिमिट जो है होल की अपर लिमिट होती है और शाफ्ट की लोअर लिमिट होती है। यानी कि हमारा गो और नो गो जो होते हैं सिरे, उसमें जो नो गो होता है वो होल की अपर लिमिट और शाफ्ट की लोअर लिमिट होती है, जबकि गो जो होती है, गो सिरा यानी कि गो लिमिट, वो होल की लोअर लिमिट होती है और शाफ्ट की अपर लिमिट होती है। छठा पॉइंट है, स्नग फिट क्लियरेंस फिट के अंतर्गत आता है, यानी कि हमारे पास एक क्लियरेंस फिट होती है उसके अंतर्गत जो स्नग फिट है वो आती है, जिसमें फ्री फिट की अपेक्षा क्लोज्ड कांटेक्ट होता है, यानी कि फ्री फिट के अपेक्षा थोड़ा अधिक क्लोज कांटेक्ट होता है। सातवां पॉइंट है, होल बेसिस सिस्टम अपेक्षाकृत अधिक प्रयोग किए जाते हैं क्योंकि स्टैंडर्ड साइज के फिक्स्ड टूल जो हैं आसानी से उपलब्ध होते हैं और होल को आसानी से फिनिश किया जा सकता है। आठवां पॉइंट है, किसी फिट के दोनों पार्ट के लिए बेसिक साइज सामान्य होता है। नौवां पॉइंट है, जो साइज पार्ट को माप कर लिया जाता है वह हमारा एक्चुअल यानी कि वास्तविक साइज कहलाता है। मतलब जो साइज़ हम किसी पार्ट को मापते हैं वही हमारा वास्तविक साइज़ कहलाता है। दसवां पॉइंट है, यदि किसी डायमेंशन को इस तरीके से दिखाया गया है चालीस प्लस जीरो दशमलव जीरो दो और माइनस जीरो दशमलव जीरो जीरो दिखाया गया है, तो इस पर हमारी यूनिलेटरल टॉलरेंस होगी क्योंकि इसमें एक ही तरफ हमारी डायमेंशन जा रही है, इसलिए। ग्यारह पॉइंट है, निगेटिव अलाउंस में होल की अपेक्षा शाफ्ट बड़ी होती है, जबकि पॉजिटिव अलाउंस में होल की अपेक्षा शाफ्ट जो है हमारी छोटी होती है।
बारहवां पॉइंट है, पार्ट्स का उत्पादन करते समय टॉलरेंस देने के कई लाभ होते हैं। जैसे पहला लाभ है समय और लेबर की बचत होती है, दूसरा उत्पादन बढ़ा सकते हैं, तीसरा जो है लागत कम पड़ेगी। तेरहवां पॉइंट है, इसमें दोस्तों क्वेश्चन दे रखा है कि एक पार्ट का साइज जो है पचहत्तर प्लस माइनस दशमलव एक दिखाया गया है, तो उसका बेसिक साइज जो होगा पचहत्तर मिलीमीटर होगा, टॉलरेंस आपकी जो होगी point two millimetre, maximum size of limit होगी आपकी, उच्चतम साइज हो गया पचहत्तर दशमलव एक मिलीमीटर और मिनिमम साइज ऑफ लिमिट होगी चौहत्तर दशमलव नौ मिलीमीटर। चौदह पॉइंट है, क्लियरेंस फिट में शाफ्ट की लिमिट की अपेक्षा होल की लिमिट अधिक होती है, यानी कह सकते हो कि शाफ्ट का साइज जो है कम होता है और होल का साइज अधिक होता है। पंद्रह पॉइंट है, किसी साइज को यदि पचास एच सिक्स जी सेवन में दर्शाया गया है तो इसमें इनका मतलब क्या होगा, जो एच और जी और पचास है, तो जो पचास है वो होल और शाफ्ट का बेसिक साइज है। कैपिटल एच सिक्स है ये होल के लिए टॉलरेंस ग्रेड है और स्मॉल जी सेवन है ये शाफ्ट के लिए टॉलरेंस ग्रेड है। दोस्तों हम होल के लिए बड़े अक्षर यूज करते हैं और शाफ्ट के लिए छोटे अक्षर यूज करते हैं। सोलह पॉइंट देखिए, कंपोनेंट के मास प्रोडक्शन में लिमिट और फिट सिस्टम के कई लाभ होते हैं। जैसे पहला जो है कंपोनेंट को इंटरचेंजेबल बनाया जा सकता है, दूसरा है अर्धकुशल कारीगर से काम लिया जा सकता है, तीसरा है लिमिट गेजों का प्रयोग कर सकते हैं और चौथा जो है प्रोडक्शन में टाइम की बचत कर सकते हैं। सत्रह पॉइंट है, पच्चीस मिलीमीटर बेसिक साइज वाले चार सुराखों के मूलभूत विचलनें जो हैं एच जे जे एस और पी होती हैं। तो इसमें एच जो होता है, एच होल में बेसिक साइज के बराबर न्यूनतम लिमिट होती है। अठारह पॉइंट है, समरूप पार्ट का उत्पादन जब अधिक मात्रा में करते हैं, यानी कि एक ही जैसे पार्ट का जब अधिक मात्रा में उत्पादन करते हैं तब कहा जाता है कि पार्ट का मास प्रोडक्शन किया गया है, यानी कि बहु उत्पादन किया गया है। उसके तीन लक्षण होते हैं। पहला तो है लिमिट में डायमेंशन संबंधी परिशुद्धता आती है, नंबर दूसरा है सरफेस फिनिश की डिग्री, और तीसरा जो होता है इंटरचेंजेबिलिटी भी होती है उसमें है। उन्नीसवां पॉइंट देखिए, एक पचास मिलीमीटर व्यास वाले होल की लिमिट जो है ई एस यानी कि अपर डेविएशन उच्चतम विचलन जो इसमें दे रखा है plus zero point zero two five और ई आई दे रखा है ये दे रखा आपका है zero point zero zero two, तो इसका अधिकतम साइज जो होगा वो पचास दशमलव जीरो टू फाइव मिलीमीटर होगा और मिनिमम साइज ऑफ लिमिट होगी fifty point zero zero two millimetre. बीसवां पॉइंट देखिए, किसी होल में फिट की जाने वाली पिन की टॉलरेंस जोन यदि होल के पूर्णतया ऊपर है तब इंटरफेरेंस फिट बनेगा। इक्कीसवां पॉइंट है, यदि एक कंपोनेंट का साइज पच्चीस माइनस जीरो दशमलव एक दिया है तो इसमें माइनस ज़ीरो पॉइंट वन का अभिप्राय ये है कि न्यूनतम विचलन जो है यानी कि लोअर डेविएशन जो हमारी है पॉइंट ज़ीरो वन मिलीमीटर है, वो माइनस में है। बाईसवां पॉइंट देखिए, लिमिट और फिट के बी आई एस सिस्टम में जीरो से पाँच सौ मिलीमीटर साइज़ों की स्टैंडर्ड रेंज होती है। तेईसवां पॉइंट है, लिमिट और फिट के बी आई एस सिस्टम में अठारह ग्रेडों की टॉलरेंस होती है जिन्हें नंबर चिन्हों से संबोधित करते हैं। चौबीसवां पॉइंट है, बहुउत्पादन यानी कि मास प्रोडक्शन में इंटरचेंजेबिलिटी प्राप्त करने के लिए जो हमारा स्टैंडर्ड है मानकीकरण जो है महत्वपूर्ण है। पच्चीसवां पॉइंट देखिए, थ्रेड टॉलरेंस के साथ इंटरनल और एक्सटर्नल थ्रेडेड कंपोनेंट का उत्पादन करने से इंटरचेंजेबिलिटी सुनिश्चित हो जाती है। छब्बीसवां पॉइंट, मैटिंग पार्ट के बीच जानबूझकर रखा जाने वाला अंतर आपका अलाउंस कहलाता है। सत्ताईसवां देखिए, नीचे बने चित्र में जो फिट दिखाया गया है वो कैसी है, इंटरफेरेंस है। देखिए होल के ऊपर जा रहे हैं हमारे साफ्ट, ये देखिए ये इंटरफेरेंस फिट है। अगला हमारा है उनतीसवां, यदि किसी कंपोनेंट की डायमेंशन को साइज की लिमिट के अंदर फिनिश करते हैं तो उसे स्वीकृत साइज कहते हैं, यानी कि साइज में ज़रूरत है उसके अंदर करते हैं तो वो स्वीकृत साइज कहलाता है। तीसवां पॉइंट देखिए, लिमिट फिट टॉलरेंस पर I S nine one nine के अनुसार मूलभूत विचलनों की वर्णमाला में पच्चीस स्थितियाँ होती हैं। तो दोस्तों ये आपके थे लिमिट फिट और टॉलरेंस के महत्वपूर्ण नोट्स। कैसा लगा वीडियो मुझे ज़रूर बताएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।